काश की हमारा और हम सब का जीवन इतना सहज और सरल होता कि हम दाल रोटी में संतुष्ट होकर प्रभु भजन में अपने जीवन को लीन कर पाते हैं लेकिन हमने इतने विस्तार में अपने चीज़ों को पहला लिया है इतना विस्तृत कर लिया है हमारी आकांगशां और सपनों को जो हमें विक्सित तो करते हैं लेकिन कई बार हमें हमारी जड़ों से दूर ले जाते हैं और अपनी जड़ों से यू दूर हो जाना हमारे लिए कई तरह की समस्यां पैदा कर देता है जो स्वास्तगत भी हो सकती है और ये स्वास्त मानच से भावनात्मक और शारेरिक किसी भी रूप में हो सकता है और इन दिनों भी हम जिन समस्यों से गुजर रहे हैं कही न कही उसमें थोड़ा सा कॉंट्रिबूशन थोड़ा सा योगदान हमारी जीवन शेली का, हमारे तरीकों का और हमारी अंधी दोड़ का तो निश्चित रूप से है हलागी मुश्किल के समय में कई तरह के कारे की जा रहे हैं और आनलाइन गतिविधियां लगातर हमारे जीवन को मार्ड दर्शिब भी कर रही है और साथ में हमें जोड रही हैं हमारे आसपास से राश्री मानव संग्रहले में अरिष्ट वन के रूप में इसी तरह का एक कारे सामने आया है इसका क्या कॉंसेप्ट है, इसकी क्या वजह है, किस रूप में ये वन रूप पा रहा है इस बारे में खमने जाना इंदरा गांदी राश्री मानव संग्रहले भोपाल के डारेक्टर डॉक्टर पी के मिश्रा से कर्मचारियों को पांच तरह के पौधे लगाने थे तो हमने उन पौधों में पांच को एड़ करते हुए एक 11 तरह के पौधे लगवाए और पूरे फक्स भर उसको चलाया अच्छा उसी दोरान हमें लगा कि हमारे संग्रहले में बहुत सारे लोग आते हैं और हमारे जो कर् करते हैं तो हमने कहां कि एक तरह से कई काम हो जाएंगे और नीम ऐसा पौधा है जो बहुत ही जल्दी लिक्सित होता है बहुत कम खर्चे में बहुत जल्दी बिना किसी रख रखाओ के वह आड़ डेवलप हो जाएंगे कि सौ मिटर के एरिये में वह हम लगवा रहे हैं न कि नीचे लोग बैठें दर्सक भी बैठें हमारे जो कर्मचारी हैं और लिंच पीरियेट में वह आके बैठें पोड़ा सांस ले तो कम सांस के मातियं से जो नीम के तब सड़ीज के अंदर पहुंचेंगे और स्वास्त वरवन करेंगे और स्वास्त लाप लोगा मल्टी प प्रियोजन को रोकेगा जो वर्षा से यहां पर क्योंकि बैड रॉक है और उपर मिठी के बड़ी सी परत अब लगत है और वो भी अगर वर्षा के कारणने बैकर के नालों के मात्यम से बाहर निकल जाएगी तो जो नेचरल सेट अप हमारे मीजियम कैंपस का है वो भी काम करेगा श्वायल कांजर्विशन का काम करेगा लोगों के स्वास्ते में प्रिद्धी करेगा यहां का वादाबरन सुद्ध होगा उनके परभाव से जी बिल्कुर तो एक कुल अरिस्टमन का जो नाम है वो अपने आप में अपना उदे से पूरा कर रहा है लगभग कित पूरा कर लेंगे तो सर यह जो पौधे हैं या आप लोगों ने फरीदे हैं या आपको शासन की तरफ से प्राप्त हुए हैं यह हमने राज्य सर्कार के वन विवाग से निवेदन किया था जे जे और उन्होंने बड़ी बहुत ही रूची लेकर के और जब उन्होंने इस क होजे बहुती कम देख़ाल में विक्सित हो जाते हैं तो अभी तो वातावरुन में परियाद्ट नमी है और यह जारों तक तो मैंटेंड है यानि कि टेवरी तक मैं उमीद करता हूं कि नमी मेंटें रहे गी वातावरुन में आगे के जो तीन महीने हैं मार्च, अप्रेल, परिस्थितियों में तो अभी संभव नहीं है लेकिन क्या गतिविधिया वहां चल रही है कैसे जुड़ सकते हैं हम उस बारे में भी कुछ जानकरी चाहेंगे आपसे परिस्थितियों में एक जो सुरुआत की कि हमारे एक जॉइन डिरेक्टर हैं तो उन्होंने इच्छा प्रकट की कि सर मैं एक ऑनलाइन लेक्टर देना चाहता हूं वह सब्सक्राइब और फिर वहां से हम लोग ने फिर अपने को रिविनाइज करना चालों क्या रही और फिर होती थी यानि कि सुचनाओ का क्लेक्शन संगर्ट आप देवी यह मतलब मैं संदर्ब के लिए बता रहा हूं कि अबजेक्ट आप मन्थ हमारे हां संगर्षाले में पहले होता था जी यह हुआ कि इस चीज से इसी तर्च पे हम एक सब्ता का प्राजर्स ऑनलाइन करें इसम क्या उसकी केटेगरी है एक सारी चीज है करके और हम लो हर वीक मैंनी की यह जला तो थी कि मई के मद्द से इसको चालू कर दिया जाए तोड़ी भी दिलंब से हुई लेकिन एक बार स्टार्ट हो गया तो लगात प्रफ चल्दा है हर सोमवार को अब हम 18 मई से लेकर के एक इंको भी वीक में हम जंता की सामने रखें उनके उपर भी एक वीडियो और इसी तरह की सामक्री जो सारी सामक्रियाँ उनकी पिक्टस और एक वीडियो जो यूट्यूब quiz जो यॵीच्टे बात दीआ जा रहे तो लोग उसको पूरा वीजित कर रहे इता है कि अजी हैं गति विधियों का बहुत बढ़िया रखारा है घर एक और भी हुआ हम आप ज बीजिए से हम लोघ और वेक्टर करा है जो लुछर है यह किसी श्रंखला बढ़ तरीके से चल रहा है चल रहा है जो मामला जैसे किसी की कास दिवस पे हम करा रहें पहले क्या होता थ सब्सक्राइब करें तो इस समय क्या है और सुमवार सी क्या चींच होने वाला है क्या आप हमारे शोताओं को बताना चाहेंगे इस समय एक परवा करके एक क्रिशी समंदी यंत्र ऑनलाइन है वो एक तरह से चमडे का या धात का बना हुआ एक बैग टाइप होता था जिसको एक चेन पुली के माद्यम से या रस्ती को लगाते थे उसमें के लोड उपर करने के विए और किसी वैल के माद्यम से या उट के म इसको चलाते थे उल्डी जिता में तो गहराई में एक बर जाता था पूरा पानी बरता था और वो पशुषक्ति के माद्यम से उपर आकर के एक खास जगह पर गिरता था तरवा है जो बिंड से लिया गया है यह भी आनलाइन है और नेस्ट जो सोमार को होगा उसका नाम है जो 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 गाड़ी है जो राजस्भाणी लौहर है जो लोग अपना पूरा परिवार और पूरा एक रहुत शब्रूप रहे है।च उसके घगग जगव अबड़कर रहते रहे हैं इसे बारे ॉसके बारे में पूरी रिकॉर्डिंग है हमारे रहुत पूरी इन्फरमिश जासे कि नॉर्फिश्ट का ही एक ले लें जाज इसे बुधिस्ट एत्नोग्रफी का ले लें जी सुरवात हमने बुधिस्ट एत्नोग्रफी से की लग्दाक के एक आइटम को लिया था लेकिन दिक्कत उसमें आई कि उसी थीम पर लगातार मैट्रियल अमको नहीं मिलते और उसमें बैतिक्रम आजाता है, यानि हुआ ये कि जो डिफ्रेंट एरियास ते जो बहुत ही जो टिप्टल चीजे हैं, हर स्टेट को कबर करते हुए, हर ट्राइट को कबर करते हुए, उनको ही उसकी इंपार्टेंस को देखते हुए, हम लोग ऑनलाइन चरें। जो संग्रहाले की मेंटिनेंस है, और जब लोग वहाँ पर घूमने आते थे, देखने आते थे, तो क्या किसी तरह का कोई रिवेन्यू जनरेट भी होता था? रिवेन्यू जनरेशन पर तो बहुत बड़ा थो सर्क पड़ा है, यानि वो तो सुन्य हो गया है, रिवेन्यू जनरेशन होता था और अच्छा काज़ा होता था। लोग इसमें रहते हैं तो घर जादे मिंटेन रहता है, वो चीज हमारे हैं भी है, थोड़ी सी तिल्टा तो आई है, लेकिन हम कोशिस यह कर रहे हैं, कि जो मिनमम मिंटेन्स एक्टिविटीज हैं, वो पंद ना हो, लेकिन दर्सकों के लिए किसी चीज को मिंटेन रखना और मिंटेन करने के लिए मिंटेन रहे हैं, दो में बड़ा फ़र का जाता है, बिल्कुल, बिल्कुल, वो फ़र कि दिवान है, बस सभी यह उमीद कर रहे हैं, कि जैसे भी धीरे-धीरे ही सही, लेकिन परिस्थेतियां अनुकूल हो, तो सभी चीजें अपनी सामाने गति पर आ मासपास जो मॉन्योमेंट्स हैं, जो धरोहरे हैं, उनकी अभी क्या स्थिती है, और क्या वो ओपन टो आल है या उनमे भी लॉक्डाउन का प्रभाव है, जो जुलाई फर्स वीक से ओपन टो आल है, और उनमें समाने गत्विदिया प्रारंब होगी, समाने गत्विदिया जरूर करती हैं, लेकिन जो मुनिस्ट्री आफ हैल्फ की गाइडलाईन है, मिनिस्ट्री आफ हों की गाइडलाईन है और संबंधि जिला प्रसासन की जुलाइन है, उनको ध्यान मे रख करपी कि दिविदिया चालू है. सरे एक महत्वपोंट जानकारी के लिए हम आपको धन्यवाद देंगे धन्यवाद